तो दोस्तो आपका बाजेट है 20,000 के आसपास और आपको एक आचा स्मार्टफून खरीद ने हैं तो ये वीडियो आपी के लिए होने वला है काफी ज़दा रिशाच और काफी ठान बिन करने के बाद मैंने आप सब के लिए 6 स्मार्टफूनों को सेलेक्ट किया है जो की 20,000 के अंदर काफी आची कासी वेलियो प्रोबेट कर देता है और इन में से कोई एक आपके लिए बेस्ट होने बला है तो चलिए वीडियो को स्टाट कर लेते हैं और आप लाइक और सब्सक्रेब भी कर दिजिए तो दोस्तों हमारे लिष्ट के 6 नंबर पर जो स्मार्टफून है वो है मोटरोला की तरफ से मोटो जी सेबेंटी त्री फाइब जी यह स्मार्टफून आते है डामेंसिटे 930 के साथ जो की एक आच्छा प्राउसर है और तो स्कोर आपको 4 लाग 20,000 को पर देखने के लिए मिल जाते है तो पर्फॉमंस आपको आच्छा मिल जाता है याप आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिलते है 6.5 इंच का एक फूल एजडी प्लास IPS LCD डिस्प्ले याप आपको 120 एट्स का है रिफ्रेश्टेट एजडर 10 प्लस का सार्टिफिकेशन भी देखने के लिए मिल बैटरी के बात करते है 5000 इमिश की बैटरी के साथ आपको 33 वाट का चार्जर बॉक्स में देखने के लिए मिल जाता है तो बैटरी और चार्जिंग में भी आपको को भी प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेगा और इस स्मार्टफून के अंदर आपको Android 13 देखने के लिए मि है तो यह बर भी आपको को भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलता है और अगर इसके प्राजिंग के बात करते हैं तो इसका एक ही वेरियंट है एक स्मार्टफून आपको 17 रूपय में देखने के लिए मिल जाते है तो यह फोन को आप देख सकतो काफी आच्छा एक स्मार्टफून है तो दोस्तों हमारे लेस्ट के फिट नंबर पर जो स्मार्टफून है वो है इन्फिनिक्स की दरब से इन्फिनिक्स जीरो फाब जी 2023 तर्बो इसके अंदर आपको 6.78 इंच का एल्टी पीएस डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाते है तो डिस्प्ले 141 तिया तो पॉरफोसिए आपको कोभी कम्य देखने के लिए नहीं मिलेगा सब करें तो पीचे आपको 50 मेगा पिक्सल का ट्रिपल ग अमरा सटप देखने के लिए मिलता है मतलब 50 51 मेरा विक्सल का मेकरो डैफ के सल्सार और सेलपिक का मरा आपको देखने सबस्ट तो दोस्तों लोगों को जाधा और इनका बजट कम है उनके लिए उनके जीरो ऑटेजन ट्वान टीटी टर्बो बैटर होने बहला है क्योंकि की इसके अंदर को कम प्राइस के अंदर ज्यादा पॉर्फोमेंस दे गया है साथी में पूलेस च्टोर्इबी देखने के लिए मिल जाते हैं जिनको को पॉर्फोमेंस के स्मार्फून को चेक आउट कर सकते हैं और हमारे लिस्ट के फोर्थ नमबर पर जो स्मार्ट्वून है वो है वान प्लस की तरप से वान प्लस नॉट सी इत्री लाइट 5G इस स्मार्ट्फून के अंदर आपको कॉल्गम स्नैपडरागन 695 देखने के लिए मिल जाते है जो कि एक आच्छा प् अब को डिस्पले काफी अच्छा देखने के लिए मिल जाते है तो अगर क्यमारव में अधर आपको Cent FROM 5-1-2 Megapixel का मैं संसर साती में 2D Megapixel का मैक्रोर डेप्स असार और सेलपी कमर आपको 16 Megapixel का देखनी के लिए मिल जाता है तो क्याम एक क्लिटी भी आपको आच्छा मिलने वाला है और इस smartphone के अंदर आपको Android 13 देखने के लिए मिलता है, out of the box, और यह आपको Oxygen OS देखने के लिए मिलता है, तो operating system भी आपको आच्छा मिल जाता है, और इस smartphone के अंदर आपको 13 5G bands देखने के लिए मिल जाता है, और अगर प्राजिंग की बात करते हैं, तो यह smartphone आपको एक ही variant पर देखने के लिए मिलता है, 8GB RAM 128GB स्टोरिस के साथ, आपको एक smartphone 20,000 के अंदर देखने के लिए मिल जगा, जिनको एपर OnePlus का brand value जाहिए, तो अपर उनके लिए यह वाण प्रास नॉट्स स्मार्टून बेटर होने बला है, आप इसे भी चेक कर सब्तों, तो दोस्तों हमार अटेक्स के थाड नमबर बर जो स्मार्टून है वो है आई को की तरफ से आइको जैक्ट सेबन, इसके अंदर आपको डिस्पलि देखने के लिए मिल जाता है, आपको अच्छा मिलने माला है, लेकिन आपको नो अच्छा इसे आपको मैनेज करना बढ़ेगा, और अगर प्रफोमेंस काफी आच्छा मिल जाता है बैटरी की बात करते हैं 4500 इमिच की देखने के लिए मिलते हैं साथी में 44 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है तो आपको बैटरी मॉडियल के अंदर भी को भी ज्याता शीके देखने के लिए नहीं मिलता है और प्राइजिंग के बात करते हैं तो इसका दो विरियंट है और एट विरेम और टी एट जिवी स्ट्रॉल के साथ आपको 20 सब्रूप में देखने के लिए में थे जिनको बेस्ट कैमरा सेटप चाहिए जिनको ओएस कैमरा चाहिए विडूग्राफी के लिए तो उनके लिए आपको अच्छा ओप्शन हो सकते हैं आप इसे भी चेक कर सकते हो और हमारे लिष्ट के सेकेंड नमर पर जो स्मार्टून है वह लाबा की तरफ से लाबा अगनी टू 5G डिस्प्ले देखने के लिए 6178 इंच का फूल इसडी क्लास एमुलेट डिस्प्ले 120Hz के साथ और यह बात करते हैं तो यह आपको डामेंग्स सेबंशी देखने के लिए मिसे जिसके अन्टू तूस्पूर आपको पाच्छ लाग वीचल का सब्स देखने के लिए मिए तो अपर पर्फॉमस्स आपको कावि आच्छा मिल जाता है क्यामरी की बात करते हैं तो इसकी बैटरी भी आच्छा मिल जाता है और इस स्मार्टफून के अंदर आपको 13 फाब जी बैंड्स देखने के लिए मिलता है और अगर इसकी प्राजिंग की बात करते है स्मार्टफून देखने के लिए मिल जाता है और आप बैंक और के साथ इसको 20,000 रुपए में खरीद पाएंगे तो 20,000 के अंदर ये आपके लिए एक आच्छा ऑप्शन हो सकता है और हमारे लिस्ट के फार्स्ट आमबर बर जो स्मार्टफून है वो है टेक्नो की दरब से ट काफी आच्छा मिल जाते है और अगर पॉफोमेंस की बात करते हैं तो ये पर सबसे ज्याथा पॉफोमेंस इस स्पार्टफून के अंदर ही देखने के लिए मिलते है जो कि आता है डामन सेटी 8050 प्रोस्टर के साथ और आपको एंथे लाग के उपाद देखने के लिए मिल उश्कें जते है और अब अपको दो मेटाब की अजया है के लिए मिल जाता है तो अबर भी आपको कोई भी शीक्षाइद देखने के लिए नहीं मिलता है और अगर इसकी प्राजिंग की बात करते हैं तो अब सबसे ज्यादा पॉफुमेंस चाहिए तो दोस्तो लास्ट में ही कहाना चाहूंगा अगर आपको कम प्रेस के अंदर कार्फ डिस्प्ले बला स्मार्टफून चाहिए जबर आप नोड आउट लाबागनी की तरफ जा सकते हो अबर आपको काफे आच्छा मिल जाते लेकिन अगर आपका वचेट एकदम कम है और आपको जयाद आप पॉर्फॉमेंस चाहिए तो आप इंफिनिक्स की तरफ जा सकतो इसके अंदर आपको कम प्रेस के अंदर पॉफॉमेंस भी काफी ज्यादा देखने के लिए में चाहिए तो दोस्ता होब कि आपको वीडियो पसंद होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और मैं में तो किसी नेक्स्ट वीडियो पार थेंक्स फ़र वाज़ाए